तो हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। और नहीं चल रही तैयारी अच्छी तो उसको अच्छे से चलाओ भाई, तैयारी करो, पढ़ाई लिखाई करो अच्छे से, तभी बात बन पाएगी। <clears throat> लास्ट टाइम हम मिले थे आपसे, हम उत्तराखंड सॉरी हिंदी पढ़ रहे थे और हिंदी में हम पढ़ रहे थे संचार। संचार से रिलेटेड मैंने बहुत सारी क्लासेस आपको अवेलेबल करवा दी है, बहुत अच्छा डाटा, बहुत बेस्ट कंटेंट आप तक प्रोवाइड करवाया गया है, आप उसको रिवाइज करें। एंड आज हम हिंदी की क्लास को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं और ये टॉपिक भी ऐसे हैं जो आपको यूट्यूब में ढूंढ के भी नहीं मिलेंगे। अगर आपने ढूंढे भी होंगे, पढ़े भी होंगे, तो आपको ये यूट्यूब में ढूंढ के नहीं मिलेंगे। अच्छे अच्छे कोचिंग सेंटर्स नहीं है, ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ा रखा है, ऑनलाइन नहीं पढ़ा रखा है, ठीक है। तो आधे तक हम पहुंच चुके थे और हमने संचार के माध्यम तक की क्लासेस पूरी कर ली थी। आज थोड़ा एक कदम, एक स्टेप और आज बढ़ते हैं और आज हम पत्रकारिता के बारे में देखेंगे। मीन्स कि ये जो पत्रकार होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, पत्रकारिता न्यूज़ चैनलों में कितने प्रकार की चलती है एंड उससे रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी होगी उसको हम कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो आज की पहली हेडिंग जो हमारी होगी, पहली हेडिंग लिखने की कोशिश करेंगे, नोट्स बनाएंगे, प्रॉपर नोट्स बनाएंगे और लिखेंगे समाचार लेखन, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो यही है आपके पास, समाचार लेखन के कितने भाग होते हैं। समाचार लेखन नॉर्मल सा क्वेश्चन आ जाएगा आपके पास कि समाचार लेखन के कितने भाग होते हैं। मेरे दोस्तों, समाचार लेखन के तीन भाग होते हैं। अगर आपने पुराना Forest Gard का एग्जाम दिया होगा तो Forest Gard के पेपर में यहाँ से एक क्वेश्चन आ रखा था कि समाचार किस शैली में लिखा जाता है, उसका सही आंसर था उल्टा पिरामिड शैली। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आप भरोसा रखें, जो चीज़ आपको लिखाई जा रही है perfect and best and best चीज़ें लिखाई जा रही है, बस आपने साथ साथ उनका रिवाइज करना, चीज़ों को याद करना है। तो समाचार पत्र के ये समाचार लेखन के तीन भाग होते हैं और समाचार लेखन की जो शैली होती है, समाचार लेखन की शैली कौन सी होती है, तो इसकी शैली का नाम होता है उल्टा पिरामिड शैली। ऐसा क्वेश्चन भी आएगा, समाचार की लेखन की शैली क्या होती है, उल्टा पिरामिड शैली। Forest Gard के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया भी था, बना भी था। उल्टा पिरामिड शैली, पिरामिड को ऐसा बनाएंगे, उल्टा ट्रायंगल आप बनाओगे तो ये होती है उल्टा पिरामिड शैली। और इस उल्टा पिरामिड शैली के अंतर्गत तीन भाग होते हैं, एक, दो और तीन। पहला भाग जो होता है इसको इसको इंट्रो कहते हैं। इंट्रो को समटाइम आपको मुखड़ा नाम भी दिया जाएगा, समाचार लेखन का पहला भाग। दूसरा भाग होता है मुख्य समाचार, ये इसके लिए बोला जाता है बॉडी। एंड तीसरा समाचार अंत जो हिस्सा होता है इसका, इसको बोलते हैं समापन, एंडिंग आप इसे बोल सकते हैं। इस प्रकार से तीन हिस्सों में बटा होता है समाचार लेखन। Forest Gard का पेपर आप देखोगे वहां पे एग्जाम में पूछा गया था।
समाचार लेखन हमेशा उल्टा पिरामिड शैली होगा। उल्टा पिरामिड शैली का मतलब होता है कि फर्स्ट चीज ऐसे लिख दो कि इंटरेस्टिंग, अट्रैक्टिव। पहली हेडिंग हमेशा ऐसी होनी चाहिए धमाकेदार, कि कोई हेडिंग देखे आपका और पूरा समाचार पढ़ने के लिए मजबूर हो जाए। जैसे कि यूट्यूब का वीडियो होते हैं तो यूट्यूब शॉर्ट्स या यूट्यूब वीडियो जो होते हैं, यूट्यूब ब्लॉग, यूट्यूब का जो ब्लॉग है वो ब्लॉग भी उल्टा पिरामिड शैली में होता है। आप सोचोगे कि ये क्या क्वेश्चन है भाई, जब आप एक बार सिलेबस पढ़ोगे ना, कई बच्चे तो बिना सिलेबस के कुछ भी पढ़ रहे होते, टीचर जो भी पढ़ाएगा, मगर आप सिलेबस देखोगे तो उस सिलेबस में हिंदी में सोशल मीडिया आपके पास है और गारंटेड है आज तक यूट्यूब में सोशल मीडिया आपको किसी ने पढ़ाया नहीं होगा। पहले तो ऑफलाइन कोचिंग में भी आपने सोशल मीडिया नहीं पढ़ा होगा, पूरे यूट्यूब में ढूंढोगे कि सोशल मीडिया के नोट्स नहीं मिलेंगे। तो यूट्यूब में भी उल्टा पिरामिड शैली होता है। कैसे कि जब यूट्यूब ब्लॉग देखते हैं आप तो यूट्यूब ब्लॉग से पाँच दस सेकंड पहले वो कुछ कुछ क्लिप नहीं दिखा देते आगे आगे कि ये दिखेगा, ये दिखेगा, ये दिखेगा, ये दिखेगा, फिर आदमी पूरा ब्लॉग देखता है उसके चक्कर में कि हाँ ऐसी ऐसी चीजें आएंगी। तो पहले कुछ अट्रैक्टिव दिखा दो जिससे कस्टमर, देखने वाला, व्यूअर्स बड़ा अट्रैक्ट हो जाए और बाद में चीजें धीरे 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 एंड हो जाती है। यहीं पे एक्स्ट्रा फैक्ट लिखा होगा, अगर क्वेश्चन आएगा कहानी, कहानी बोल सकता है, या क्वेश्चन आएगा फिल्म, फिल्म में भी कहानी होती है। ये फिल्म कौन सी शैली में होती है? तो ये शैली में होती है सुल्टा पिरामिड शैली में। जैसे आप स्कूल थिएटर में फिल्म वगैरह देखने जाओगे तो फिल्म में ये नहीं होगा दोस्त कि पहले ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो पहले ही बता दे। फिल्म में जब हम देखने जाते थे स्टार्टिंग में मजा भी नहीं आता, धीरे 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 क्लाइमैक्स आता है और लास्ट में खुलासा होता है कि अच्छा ये था फिल्म का लॉजिक। जबकि न्यूज में पहली हेडिंग खतरनाक लिख दो, न्यूज़पेपर आप पढ़ोगे उसमें लिखा रहता है सलमान खान की हो गई शादी, और आपने वो खबर देखी और अंदर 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 पढ़ा, अरे यार सलमान खान एक फिल्म शूटिंग कर रहा उसमें हो रही थी शादी। तो हेडिंग ऐसी होनी चाहिए कि आपको पढ़ने के लिए मजबूर कर दे। तो भाई समाचार लेखन कौन सी शैली में होता है? उल्टा पिरामिड शैली। यूट्यूब शॉर्ट्स, वीडियो, ब्लॉग, सुल्टा पिरामिड, कहानी या फिल्म भी सुल्टा पिरामिड शैली में होता है। और इसके मैंने तीन भाग आपको बताए हैं, वो याद हो गया होगा आपको, इंट्रो, बॉडी और समापन। अगला क्वेश्चन यहां से निकल के आता है पत्रकार, कि पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं। तो अगला क्वेश्चन है पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं। पत्रकार को क्या बोलते होंगे अंग्रेजी में? नॉर्मल क्वेश्चन आएगा पत्रकार कितने प्रकार के हैं, तो पत्रकार भी यहां तीन प्रकार के हैं, ये बातें याद करनी है, स्पेशल बस सिर्फ लिखनी लिखनी नहीं है। तो ये पत्रकार तीन प्रकार के, ये सारी सारी बातें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें हैं, एग्जाम में बनता है। पहला प्रकार का जो पत्रकार होता है उसको बोलते हैं पूर्णकालिक पत्रकार। नोट करें, जैसे जैसे नोट्स बना रहा हूं मैं, आप भी ऐसे ऐसे नोट्स बनाएं, ऐसे ऐसे चीजों को नोट करें। दूसरा होता है पूर्ण के बाद होता है अंशकालिक पत्रकार। अंश मतलब होता है छोटा, काल मतलब होता है समय, कुछ समय के लिए अंशकालिक पत्रकार।
एंड द लास्ट जो पत्रकार होता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये होता है स्वतंत्र पत्रकार। इनका क्या मतलब आता है दोस्तों? इनका मतलब आता है सर जी पूर्णकालिक पत्रकार को बोल सकते हैं आप परमानेंट पत्रकार। ठीक है, पत्रकार को जो भी अंग्रेजी में बोलते हैं वो आपको पता होगा। ये परमानेंट है। परमानेंट बोले तो किसी एक चैनल से जुड़ जाओ और उसी चैनल के लिए परमानेंट काम करना, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, बोले तो सरकारी नौकरी टाइप्स। ये है अंशकालिक पत्रकार। अंशकालिक पत्रकार बोले तो कुछ समय के लिए, अंशकाल के लिए, कम समय के लिए। ये टेम्परेरी भी नहीं होते हैं और परमानेंट भी नहीं होते। जैसे कंपनियों में नौकरी करते हैं ना कोई लिमिटेड कंपनियों में, उन्होंने रखे रहते हैं, नौकरी तो प्राइवेट है बट उनको भगाते भी नहीं है वो। कभी मौका मिलेगा, इन कंडीशन आएगी तो भगा सकते हैं, पर भगाते भी नहीं हो। तो ऐसे पत्रकार जो निश्चित सैलरी पे, निश्चित सैलरी पर किसी चैनल के लिए काम करते हैं, किसी चैनल के लिए वर्क करते हैं, आप समझने के लिए लिख लेना। मतलब आप पत्रकार हो और आप आज तक से जुड़ गए हो कि भाई हम आज के बाद जो भी खबर कलेक्ट करेंगे, जो भी खबर मैं बनाऊंगा वो मैं आपको सेल कर दूंगा और आप मेरे को इसके लिए क्या दोगे, पैसे दोगे। मैं आपसे ही जुड़ा हूं। अगर मेरे समाज में, मेरे एरिया में कुछ खबरें भी होती है, कुछ घटना, कुछ दुर्घटना भी होती है, कुछ बड़ी इमरजेंसी घटना होती है, अब मुझे वो आप तक ही प्रोवाइड करवाना, मैं और किसी को नहीं दूंगा। मैं आपसे जुड़ा हूं, बदले में आप मुझे क्या दोगे, कुछ सैलरी दोगे। तो किसी एक चैनल से जुड़ जाना, उस चैनल के लिए काम करना, इसको बोलते हैं अंशकालिक पत्रकार। एंड एक और आता है जिसको बोलते हैं स्वतंत्र पत्रकार, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं फ्रीलांसर। और ये किसी दिन पेपर में फंसेगा, पेपर में आएगा, इलेवन ट्वेल्थ में भी ये आता है, एनसीईआरटी ही मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो क्वेश्चन आएगा फ्रीलांसर किसे कहते हैं, तो स्वतंत्र पत्रकार को फ्रीलांसर भी कहते हैं। स्वतंत्र बोले तो फ्री। ये किसी भी न्यूज चैनल से जुड़ा नहीं होता है, ये खुद की खबरें कलेक्ट करता है, खुद नए नए खबरें निकालता है, देखता है समाज में क्या हो रहा है, एक से एक मुद्दे बनाता है और अपनी खबरों को दूसरे चैनलों को बेच देता है। जो भी चैनल इसको ज्यादा रुपए देगा उसी चैनल को बेच दिया जाएगा, किसी एक चैनल से जुड़ा नहीं होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं स्वतंत्र पत्रकार। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। और स्वतंत्र पत्रकार को ये क्या बोलते हैं, फ्रीलांसर कहते हैं। उम्मीद है इतनी बात समझ में आई होगी। जो चीजें मैं बोर्ड पे लिखता हूं वो आप अपनी कॉपी में लिखें, जो चीजें मैं सुनाता हूं उनको ध्यान से और प्यार से सुने। चीजों को ध्यान से सुना जाएगा तो मन एंड मस्तिष्क में सेव हो जाएंगी, आधी से ज्यादा सुनते सुनते। इसके अलावा इसको आप क्या बोल सकते हैं, जो आपका पूर्णकालिक पत्रकार है उसके लिए तो आपने बोल दिया पूर्णकालिक पत्रकार को क्या बोलते हैं, परमानेंट। इसके लिए एक वर्ड आता है स्ट्रिंगर।
तो किसी दिन क्वेश्चन आ जाएगा, स्ट्रिंगर किस प्रकार के पत्रकारों को बोलते हैं? तो अंशकालिक पत्रकारों को स्ट्रिंगर कहते हैं, जबकि स्वतंत्र पत्रकारों को फ्रीलांसर कहते हैं। अपूर्णकालिक तो परमानेंट है जो हमेशा रहेगा, इसका तो कोई भी दिक्कत नहीं है। तो हमने फिलहाल समाचार लेखन के तीन भाग देखे और पत्रकारों के भी तीन प्रकार देखे। उम्मीद करता हूं कि कुछ ना कुछ चीजें सीखने के लिए मिली होगी आपको और आप प्रॉपर नोट्स भी बना रहे होंगे, समझोगे भी। इसके अलावा इंपॉर्टेंट करके एक चीज पढ़ाता हूं, ये आपने गारंटेड है बहुत कम बच्चों को इसकी नॉलेज होगी, और जरूर बताना कमेंट करके कि सर हमने तो पहले से भी पढ़ा रखा है, पढ़ रखा है और हमको तो इसकी नॉलेज थी, कमेंट करके बता देना, हम भी तो देखें किसको पता है। क्वेश्चन आएगा फाइव डब्ल्यू थ्योरी का संबंध किससे, तो आप बता पाओगे किसने पढ़ा है फाइव डब्ल्यू थ्योरी? इसके लिए लिखा रहता है five W theory, five W theory into H, H थोड़ा बाहर में लिख देंगे ब्रैकेट के, तो इसको बोलेंगे five W theory into H theory. किसी को पता है या सिद्धांत किसी को पता है क्या होता है? ये किसने ये सिद्धांत दिया है, कब दिया है, कौन सी बुक में दिया है, एनीवन नोज? अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइए सर हमको पता है, नहीं तो मैं कह रहा हूं आपको मैं बहुत अच्छे अच्छे फैक्ट दूंगा, बस थोड़ा आप लोगों ने सपोर्ट बना के रखना है। तीन चार दिन थोड़ा सा तबीयत खराब थी, हॉस्पिटल से दवाइयाँ ले रहा था, हॉस्पिटल में थे, तो थोड़ा दो चार दिन वीडियो इसलिए भी नहीं आ पाई, ठीक है। आप लोग कमेंट करके या कॉल मैसेज करके ये तो नहीं पूछते कि हाँ भाई हाँ ठीक हो, कोई तबीयत खराब तो नहीं है, बट ये जरूर पूछते सीधा ही क्लास क्यों नहीं आ रही है, ठीक है। सीधा ही आप अपनी बातें करते हो, तो क्लास ना आने का रीजन यही था, बाकी कुछ दिक्कत नहीं है। तो फाइव डब्ल्यू थ्योरी क्या है, फाइव डब्ल्यू एच थ्योरी क्या है, इसको समझना पड़ेगा। आपने ये चीजें सुनी नहीं है, जबकि आपने इसी के समकक्ष हिंदी में चीजें सुनी है, और हिंदी में इसी फाइव डब्ल्यू थ्योरी को हम क्या बोलते हैं, ककार सिद्धांत, या बोलेंगे समाचार पत्र में ककार कितने होते हैं, तो समाचार पत्र में ककार कितने होते हैं, छह। अगर बोलेंगे ककार सिद्धांत, तो ककार सिद्धांत में कितने ककार होते हैं, तो ककार सिद्धांत में ककार होते हैं छह। या क्वेश्चन आएगा समाचार पत्र में कितने ककार होते हैं, तो समाचार पत्र में आपके पास, सॉरी पत्र नहीं बोलेंगे, समाचार लेखन में कितने ककार होते हैं, तो समाचार लेखन में ककारों की संख्या होती छह, और उन्हीं ककारों की संख्या को फाइव डब्ल्यू थ्योरी कहा जाता है, बाकी कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब देखें ये जो फाइव डब्ल्यू थ्योरी है, ये एक व्यक्ति है जिसका नाम है एडविन, एडविन शूमैन करके एक व्यक्ति है, और इसी एडविन शूमैन ने अठारह सौ चौरानवे में एक बुक लिखी थी। एडविन शूमैन ने अठारह सौ चौरानवे में मेरे दोस्तों एक बुक लिखी थी, जिस बुक का नाम था प्रैक्टिकल जर्नलिज्म। इस बुक का नाम था प्रैक्टिकल जर्नलिज्म, प्रैक्टिकल जर्नलिज्म।
Practical journalism book written by Edwin Schumann कब लिखा था? 1894 में लिखा था और इसी बुक में उन्होंने 5W थ्योरी दी थी। 5W into H theory इसको कहा दिया जाता है या फ्लो फ्लो में इसको 5W थ्योरी कह देते हैं। और इसी 5W थ्योरी को हम लोग क्या बोलते हैं? ककार सिद्धांत। या नॉर्मल आपने पढ़ा भी होगा, क्वेश्चन पूछ लेता है कोई कि भाई हिंदी में ककारों की संख्या कितनी होती है, तो हम बोलते हैं ककारों की संख्या छह होती है। तो वही जो 5W है ना, उसी को हम हिंदी में ककार कह देते हैं। उन्होंने बोला था कि कोई समाचार तभी पूर्ण कहलाएगा, कोई समाचार तभी पूर्ण कहलाएगा जब उसमें पांचों के पांचों ककारों का आंसर मिलेगा या जब उसमें 5W थ्योरी का आंसर मिल जाएगा। कब, कहां, क्यों, कैसे। और आप देखोगे इन सबको लिखते समय W से ही ये सारे के सारे वर्ड यूज होते हैं और ये क्वेश्चन ना जाने कितने बार आपको पेपर में आने के लिए दिखेगा। तो आपने छह ककार तो सुने थे, छह ककार सिद्धांत तो, तो सुना था, बट आपको ये नहीं पता था कि उसी को ही 5W थ्योरी कहते हैं। कब, किसने और किस बुक में वो थ्योरी दी है वो मैंने आपको बता दिया है। तो समाचार लेखन तभी कंप्लीट होगा जब उसमें पूरे के पूरे 5W और एक एच का आंसर मिलेगा या छह ककारों का आंसर मिलेगा, तभी इसको समाचार फुलफिल कहेंगे कि हाँ भाई समाचार कंप्लीट हो गया है। तो इतनी बात समझ में आई कि 5W थ्योरी क्या है, ककार सिद्धांत क्या है, एडविन सुमैन ने कौन सी बुक में 5W थ्योरी दी थी। उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आपको याद होगी और याद होनी भी चाहिए, ठीक है। अब कौन कौन से छह हैं? कौन, कब, कहां, कौन, कब, कहां, क्या, क्यों, कैसे। क्या, क्यों और कैसे। कई बार यहां से भी क्वेश्चन बन जाएगा कि कौन सा छह ककारों में शामिल है, नहीं है, कौन सा 5W थ्योरी में है। कौन को बोलते शायद से हु, अंग्रेजी तो मुझे आती नहीं है। कब को बोलते शायद से व्हेन, कहां को बोलते where, W H E R E where, क्या को बोलते व्हाट, क्यों को बोलते वाई, और कैसे को बोलते हाउ, शायद से, हाँ एच ए, कैसे को बोलते हैं हाउ. तो देखो one W, two W, three W, four W, five W, यहाँ पे ये सारे के सारे डब्ल्यू से शुरू होते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं फाइव डब्ल्यू थ्योरी, ऐसा लिख जाता है फाइव डब्ल्यू थ्योरी, ठीक है। एच अलग है, इसके साथ जोड़ मत देना, ठीक है, या तो इस मल्टीप्लाई मत कर देना, मैथ्स मत चलाते रहना यहाँ पे, या ऐसा लिख लो five W plus H theory, ठीक है, इसको तो मैथ्स समझ के मत करते रहना कुछ भी। और ये एक ही होता है जो एच से शुरू होता है, बाकी सारी चीजें का से शुरू होती है, और उसी को हम ककार सिद्धांत भी कह देते हैं। तो कुछ चीजें थी जो हमको सीखने के लिए मिली होगी, आप भी इन चीजों को जरूर सीखें, समझे बातों को, कैसी चीजें होती है, ठीक है। तो एक छोटी सी क्लास थी पाँच दस मिनट की, मैंने बताया भी तुम्हें कि तबीयत थोड़ा सही नहीं है, बट कुछ ना कुछ तो पढ़ाना था, बहुत दिनों से क्लास नहीं आई, तो एक छोटा सा टॉपिक बना रहा हूँ। वाकई में स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं है, दवाई पे अभी कंटिन्यूसली चल रही है। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद और एक छोटी सी क्लास और आपको पढ़ने के लिए मिलेगी। धन्यवाद। तब तक चीज़ों को रिवाइज कर लीजिएगा।